Hello friends, स्वागत है आपका superb sisters में। फ्रेंड्स, मैगी तो हम सबके घर बनती है। आमतौर पर संडे के दिन या फिर हम जिस दिन ब्रेकफास्ट बनाने में लेट हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं, फटाफट से मैगी का पैकेट निकालते हैं, बॉईल करते हैं और बच्चों और फैमिली को खिला देते हैं। लेकिन उसी मैगी को अगर थोड़ा अलग स्टाइल में, थोड़ा हेल्दी वे में बहुत सारी वेजीज के साथ बनाएँ तो कैसा रहेगा? तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं हम veg maggi बनाना। तो मैगी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी को बॉईल कर लेंगे और पानी अच्छे से बॉईल हो गया है और उसमें ये मैं तीन मैगी के पैकेट डाल रही हूँ। चाहे तो आप उसको ऐसे साबुत ही डाल दीजिए या बीच में से तोड़कर डाल दीजिए, जैसा आपको पसंद हो। उसके बाद इसको हम बॉईल कर लेंगे। इसको हम 90 परसेंट तक कुक कर लेंगे। और एक उबाल आ गया है इसमें। अब थोड़ा पलट देंगे इसको। और ये देखिए ये बॉईल हो चुकी है। अब जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है उसको हम एक स्ट्रेनर में निकाल के अलग कर देंगे। और अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रखी है, उसमें हम थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा जीरा। जीरा अच्छे से चटक गया है। अब मैं इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए आलू डाल रही हूँ। आलू को हम पहले थोड़ा फ्राई कर लेंगे। अब आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसमें मैं प्याज के कटे हुए लंबे लंबे स्लाइस उनको डाल दूँगी। और प्याज को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक भुनना है। और प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है तो अब मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ गाजर, बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, कटी हुई शिमला मिर्च और थोड़े से मटर। आपके घर में जो भी वेजीज हैं, आपको जो भी पसंद हो वो सब इसमें ऐड कर दीजिए। आप इसमें ब्रोकली, स्वीट कॉर्न और फूल गोभी वो सब भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, क्योंकि बच्चे वैसे तो वेजिटेबल खाते नहीं हैं तो मैगी उनकी फेवरेट होती है। तो इस तरह आप मैगी में डाल के उनको वेजीज खिला सकते हैं। इससे मैगी थोड़ी हेल्दी भी बन जाएगी और इसी बहाने बच्चे थोड़ी सब्जियां भी खा लेंगे। तो ये सब्जियां भी अब हमारी थोड़ी फ्राई हो चुकी है। अब हमने जो मैगी बॉईल की थी वो उसमें ऐड कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब थोड़ा सा नमक डाल दूंगी मैं स्वाद अनुसार और maggi को भी थोड़ा, थोड़ी देर हम भून लेंगे। और ये मसाला जो maggi के साथ आता है, maggi टेस्ट मेकर, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और थोड़ा आपको स्पाइसी ज़्यादा पसंद हो तो आप इसमें हरी मिर्च या रेड चिली फ्लेक्स वो भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको दो तीन मिनट तक भुनिए अच्छे से। और ये हमारी गर्मा गर्म maggi बनकर एकदम तैयार हो चुकी है। तो इसको अब एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए गर्मा गर्म यमी यमी maggi बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।